पूरे देश में ग्यानवापी मस्जीत में अमले को लेकर उपजे धार्मिक विवादवा धर्म विशेश की खिलाफ की गई एक कथि टिपड़ी के विरोध में आक्रोशित समास द्वारा किये जा रहें विरोध वहिंसक प्रदर्शन को लेकर दुर्ग जिले के समास सेवी के मैं ओ शाहिन खान आज हम चर्चा करने जा रहे हैं धर्म की राजनीती को लेकर जिह घर्म की विवस्ता आपस में लड़ा कर राजनीती रूटियां शेटना है।टो, धर्म के नाम पर लड़ा दो और फिर, देखो कि देश में किस तरो शांती व्यवस्था भंग होती है। हम शांती वस्था के इसलिकत बाह न शीयर ते लिए ऊचलाइं के चुहान जी के 맞। भाजपा के जिलाव मेडिया कभारी हैं और समासिवी भी हैं इस वक्त हमारे साथ इस्टोडियों मौजुद हैं उनका स्वागत करते हैं शर्म आप चर्चा करेंगे धर्म पुले का राय निती की जाया है उस पर तो सबसे बह noises पहले बतायंगे एक ग 59 गानवापी मस्जिट आ कि लेख संपत्त प्रती वाद या पिर आस्था का प्रती को है दीदेव यह विवेक का प्रतीभ में अनो सब्सूर्ण करते है कि देश आपस जो सही है बहुते चेंदी आध आज हो सकता है कि जैसे कोई कानून हम बनाते हैं, तो उसको संचोजन करने के लिए क्यों हमारे पास option होते हैं, क्योंकि जो आज कानून बनाया है, हो सकता है कि आगे चलके वह वहां की जंता के लिए, वहां के आबो हावा के लिए मुनासिब ना हो, तो उसको बदा जा सके, उसमें संचोनन किया जा सके वैसे ही है कि जो ज्ञान रेती जो मामरा है जब बाहरी आकरांताय हैं तो उन्होंने बाहरी आकरांताय एक क्या होता है कि उनको किसी मझहब से कोई लेना देना नहीं रहता है मैं आपको बताओं कोई मझहब से कुछ नहीं न देना रहता है उन्हें सिर्फ राज करना और राज करने के लिए ही वो धर्म का यूज करते हैं धार्मिक चीजों को वो बढ़ावा देते हैं या उसे डॉप करवाते हैं या और भूले भाले लोगों का जो धर्म में आस्था रखते हैं जिनको ये मालूम नहीं है कि function में धर्ब क्या है तो जो ऐक्चल में धर्ब ये नहीं जानते हैं, जो जागरूख बहुत अच्छे से नहीं है उनको बर्ध शके उनको एक चीज में बाझ सके इनको emotions सिखेद़ सके और कभी कोई भी होता है, तो कम किसी समास से ह्छुरा चाहते है, बंदे रहना चाहते है, तो कम असके कारण हम, में घिला जाता है, ये घिले कामदा है, कानुन उसके Zhuाब से शंचोदा हमना हिते है, और राज्मिती इसमें खिलते रहती है, राजनितिग्यों को जो सिर्फ अपने विए काम करते हैं, देश की जन्ता के लिए काम नहीं करते हैं, उनको धर्म से कोई लेना देना लिए। मेरा सवाल था जो जन्याम व्याभ देना जन्याभी मस्जिदें, आस्था का पृत्तियस को मानएगेगे आ पिर संपत्ति का मांबला हो सकता है और पिर आस्था का मामला हो सकता है और हमारे देश की जो जो समिधान हैं, समिधान के हिसाब से ही जो कानूनी रूप से अगर ये जहां पर प्रपाटी का मामला होगा, तो वहां पर उस नजरिये से उसका अवलोकन किया जाएगा, और जहां आस्था का मामला होगा, आस्था किसी को थेश ना पहुंचाई जा सके, हमारे जो जनता है वो ठीक से रहे और उनकी आस्थाओं के साथ ठेसना पहुचाई जाए किसी की भी हमारा समिधान क्यों बना है कैसे बना है कि आपकी भलाई हो लेकिन आपकी भलाई के लिए दूसरों का अहित नहीं होता है और आपकी भलाई हो रही है तो समिधान उसकी छूट देता है और ज हैं जभी राश्णानुन से को प्रय हिए तो नपूर शर्मा ज़ोई? भाइपा कि राश्ती प्रवक्ता निपूर शर्मा, जिने भाधी ने छे साल के लिए निस्कासिट श्रानु अप्रोचतो है。 इस पर आपकी क्लागा है ऐसा बोलना कि पूरे देश के मुस्लिम समाज में आक्रोश है और किसी भी मैं ये समस्ता नहीं हूँ परसनल ही क्योंकि जो नुकूर शर्मा जी का ये द्यक्तिगत ये टिक नहीं हो सकती है लेकिन भारतीजनता पर्ट्टी ये कोई समाज की पिंदी माज़ में सकती इसीजिए उन पररण में बताया गया है, तो उसमें भी में बोला गया है कि जो आपने बोला बोला है डो पार्टी लाहीं में नहीं है तो लेकिन ये एक पार्टी का नहीं हो सकता यु देश का नहीं हो सकता। देश का समिधान जो होता है वो देश की समिधान के सब्सक्राइब बाढ़ती जनता पार्टी चलती है जैसे हम बात भी इसी मैटर की और इसी मामले की करेंगे इस मामले को लेकर नुपुर्शर्मा की बयान को लेकर देश-घर की दिगर राजियों में समाजिक तत्व सक्री हैं और आम घटनाय आम हो चुकी हैं लेकि 36 गड़ राजियों में इस तरह की घटना भी देख नहीं जाए जाए आप देखेंगे कि अपने मीडिया पी देखा होगा और जादा तर शोचामी मीडिया में देखा होगा कि इस तरह की घटनाय धिंसक है वो 36 गड़ में नहीं को रही है क्या इसे राजिय सरकार की यहने अगो करेंगे उसका अच्छा प्रयास उसका एक तरह से काम्याभी या पर यहां के हिंदो मुस्ली में भाई चारा यहां पर जो 36 गड़ा है वो अपना शांती का टापु कहा जाता है पहले से यहां के लोग बहुत सीले स्थरन हैं और भाई चाराज में बहुत जादा विश्वास रखते हैं हम देखते हैं कि गुर्दवारा में भी अपना इफ्तार की पार्टी की जा रही है और दूसरे मतलब कहीं मुस्लिम समाज शर्वत पिलाते हुए दिखता है कहीं मुस्लिम समाज कुछ वित्रन करते हुए दिखता है दिगर जो हम मुस्लिम हिंदू के जो तेवार आते हैं या सिखों के आते हैं या किसी और समिदाई के जो तेवार आते हैं महां पर सभी लोग एक दूस कॉल करते हुए दिखते हैं. यह पर ही भारती स्दमीन करकार, और फिर कोंगर्स पर्टि जनती पार्टी की सरकार थी, और फिर कोई भी सरकार, आप अब आप शान्त है और यहां पर लोग भाईचारा में ज्यादा विश्वा सकते हैं यहां पर दूसरी निगाहों से बहुत जादा देखा भी नहीं जाता है यहां आप अंक संगाएके हैं यहां अंक संगाएके हैं संगाएके जादा भी निगाहें यहां पर जो प्रक्राण है सबस्टर्चित मुद्दा यह है पुजास्थर कानूं का इस कानूं के बारे में आपनी किया रहा है क्योंकि कोई निष्ट नहीं यह निष्गर से हैं आपने देखा निए फनी कोट कोट अपने करवाइप कूनि कर रहा है कोट कोट जो है तो वो धर्म नहीं होता है, धर्म क्या होता है, धर्म होता है कि जो देश, काल और परिस्थिती के हिसाब से, जो उस समय करना सही है, वो धर्म होता है, जैसे आज आज आपको, अगर मानीजे किसी को पाने पिनाना जरूरी है, और आप अगर नहीं पिला रहे हैं, तो आप आस्था नहीं रखती आस्था उसी को बोला जाता है जो आस्था नहीं रखता आस्था आपको आपकी क्यों नहीं है आपको पाली पिलाना चाहिए था तभी आप आस्थिक है तभी आप धार्मिक है धार्मिक वही होता है जो उस समय जो सही है वो करे अगर मान दीजिए कि और और यही सब चीज़ें आमारे जो समिधान में लिखी गई है और समिधान में एक चीज़ ये भी लिखी गई है कि अगर चाहें तो उसको संशोजान किया जा सके हैं क्योंकि ये भी जरूनी है कि आज जो सही नहीं है वो सकता है कि सही कल हो तो उसको शंचोदिन करके उस समय धार्मिक किया कर सकता है इसी दिए हमारा सा मिधान जो है वो एक धार्मिक किताब है और मैं बतानों आपको कि यहां पर जो भी दंगे होते हैं, जो उपरी तोर पर हमें दिखते हैं, लेकिन वो ऐसा करान नहीं होते हैं, कुछ और दूसरी शक्तियां भी लगी रहती हैं जो दंगा बढ़ताने में, दंगा करवाने में उनका सपोर्ट करती हैं, आज पर तो पिछले दो साल से, पिछले दो साल में 48 कलोड रूपए उनके काउंट में आये हैं बाहर से, आउक आफ इंडिया से, यह विश्यों में मतलब तकते हैं, जो यहां पर दंगा करवाना चाहती हैं, और उनका मकसद अलग है, उनका मकसद कोई लेना देना नहीं, किसी भी दंग से, किसी भी संदाय से, कोई लेना देना नहीं, उन्हें अपना मकसद साधन है, जैसे अमेरिका है, अमेरिका का जो धन्दा है, वो है हतियार सप्लाई करने का, अब हतियार सप्लाई कर होंगे, शांती का वातावा रण रहेगा, तो हतियार सप्लाई तो नहीं होंगे आप मार्केटिंग में नहीं कर सकते हैं, आप मार्केटिंग बहुत दूसरी तaldo की से करते हैं. आप लडाई कर आश loves. आज तक सुन्हेने भी लडाई हो नहीं हैं पूरे वर्ड में, अमेरिका और अपना रुष्या ये लडाई के कारण ही पूरे ऊडाई हुई। और कोई करण नहीं है, क्योंकि ये दोनों ही हथियार के सप्लाय रही सकने बड़े तो बाहर की शक्तियां जो हैं वो यहां पर लड़वाती हैं नुपूर शर्मा जी का और ग्यानवापी का तो अभी कुछ मईयों में ये मामला है कानपूर का जो रिपोर्ट आई है अभी तो कानपूर ने ऐसा रखना था कि प्रायोजित दंगे पहले से सोच के रखा हुआ है कि दंगे करवाने हैं ये मामला आ गया सामने तो इस मामले में दंगे करवागी आगे हम एक जादुरुक भार्ती है हम जो एक जादुरुक इंसान है पड़े दिखे इंसान है वो कभी कोई भी हम मजभ में है हम कभी नहीं चाहते है कि मजभी दंगे हमारे साथ हो या हमारे शेर में हो, महले में हो कभी नहीं चाहते हो क्योंकि हम अपने पड़ोसी को क्या बोले को कि तू हिं लुट है, तू सिख है इसाई है, जैन है, बॉट है, पारसी है खाई ये हम उससे नडदर हाजेंगे हम चाहते हैं हम बिल्कु ने चाहते हैं लेकिन क्या होता है कि कुछ लोग यूज़ करते हैं ऐसी हाबो खाबो बनाते हैं जिससे हमें बचना चाहिए और लोगों को भी जाद दूर करना चाहिए कि इस तैब की काम नहीं अभी आपने एक वह अची बात बोली अमरिका कुले करके कि उसका काम हथियार सप्लाय करना है और इस तरह से वो दंगे फैला कर उसकी उपियों की तार बताता है कि अब इस्तेमार करने का समय आगया उनको कुछ धर्म नहीं उनको धर्म से कुए लिया नहीं अमे मैं बता दूर्म आपको आपको की अमेरिका बहुत जादा funding करता है यहां पर धर्म आंतर्ट के लिए बहुत सारे लोगों की दुनिया समार रहा है लेकिन यहां से जादा percentage में भीकारी अमेरिका में हैं पहले उनको क्यों नहीं कर रहा है अमेरिका यहां पर funding क्यों दे रहा है सिर्फ और सिर्फ भराश लिदी इससे उनको अपनी दूकान चगानी है Unको अपना पैसा कमाना है Unको शक्ति शाली बनना है शक्ति शाली बनने के लिए ही पूरी चीजे की जाती है और हम इसे कभी नुपूर के सार जोड़ देते हैं कभी हम इसे जो आपके जोड़ेते हैं, कभी कुछ किसी के साथ जोड़ देते हैं, इस पोई मामने नहीं है, सामने जो देखे जा रहे हैं, जो हिंसा बहाने के मामने और आधी से ज्यादा सोशल मेडिया प्रोज़क्त है, यह बोला जाए 75% सोशल मेडिया के हम बात करें, तो लोकल अपने भार्दी जो है, आपस में ही अलर्गल बयान टिपणियां, अगर अभी हाली में एक पैगंबर को लेकर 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 हैं, इस तरह की टिपणियों पर इस तरह ग्राम लगाना चाहिए, क्या धरण के नाम पर दंगा फैला का क्य हें जीते लिए लोगों की मन्शा रही नहीं से गिस्त रही है, क्यों आधिये कुछ जो टिपणियां है वो प्रयोजिके zł है, प्रयोजक बना का था है, करी लोगोग की हजारो, लाखो लोगों की जीरिका चलती है जो खुद बान देंचे कोई विशयस संद्यायक हैं, मान और मुस्लिम के खिलाः वो सोचल मेलिया में टाइप कर रहा है पोस्ट कर रहा है उसको भीचारे को अपना घर चलाना ओर ऐसे उसको यह काम भीला हुआ है जुआ है क्या कर दो है ने थे मुस्लिम समाझ के बात कर सकता हुए मैं हिंदू के बाल में मैं बहले क्या हैं, मैं एक बात बता रहाको, एक आम जंता की परिशान्य जो है वो सबसे पहले रोटी खाना है, अपने पईवारत को संहालना है, उसके करण ऐसको जे कामी हнесे कर रहे है इसका असर वो क्या आ रहा है वो इतना सोचले में उसको इतनी मंचा दी है कि मेरे पोश्ट के कारण इतने लोगों का खून बहे जाता और यह भी मैं बता दू कि पहले पोश्ट डर्वाई जाती है उसके बाद वो भड़काई जाती है दंगे करवाई जाते हैं अधितर ऐसे यही होता है कुछ ऐसे चीज़ें होती हैं जिसका जो सही में आती है सामने और जैसे कि आपने अभी बिलाई का मामला बोला तो यह उनकी व्यक्तिकत टिपनी हो सकती है और मैं दरखास करूँगा कि ऐसे मतलब हमें इस टेट की टिपनी उसे बचना चाहिए क्योंकि जो समिध हमारा यही बोलता है कि हमारे सुख के कारण कोई दूसरा दुखी ना हो हमारे खुद की खुशी के कारण कोई दूसरा नाराज ना हो समिधान सबसे का लिए ही बोलता है और यही समिधान हमारे को बोलता है कि हजारों हजारों बे गुनाह गुने का छूट जाएं लेकिन ए वहारे कानून भी बनाऊ वह है। सविधान के इसाब से जो सही है उचित हैं वो करना चीए और भी क्या पता है। प्रब्लम कहां आती है। प्रब्लम कट्टर्टा व्याद भी है। हम किसी भी चीज में अगर कट्टर हो जाते हैं। कट्टर्ता बहुत ही ज़्यादा भयाना होती है , अपने आराध के साथ जोर के माँ देखिए , कट्टर्ता यह होती है , अब आपको डक्टर बोल रहा है , आपको ग्रीक्रेजी साब भाना जरूर रहा है , आपको रोटी खाना भी जरूरी है, आपको दूसरी छीजें भी खाना जरूरी है, लेकिन आप क्या होते हैं? कि नहीं, मैं तो कट्ता हूँ. मैं तो छावाल का समर्थक हूं. तो जो कट्रता होती है, कट्रता हम जब पढ़ लिख जाते हैं, तो हमारी हम बैनेस्ट करके सोचना चालू कर देते हैं, कि नहीं हमारे लिए सबजी भी जरूरी है, हमारे लिए रोटी भी जरूरी है, हमारे को सिर्फ चाबा लेनी खाना है, हाँ ठीक है, हमारे को पसंद है हम खाएंगे, लेकिन हमें दूसरी चीजे भी खाने लें, तो कटरता जो है, वो हमें छोड़नी चाहिए, और जितना आदमी कटर रहेगा, उतना ही लोग उसका यूज करने, यूज करते हैं, इस वज़ा से हमें कटरता छोड़नी पड़ेगी, और कटरता क्या बोलती है, कट हम अपना सजा दुआ इस चीज में, ऐसा पुड़ी नहीं होगा, आज प्रवल्म क्या है? आज प्रवल्म यह है कि आपने गलत किया है, मान लिज़े कि उन्होंने गलत किया, कोई किसी ने भी अपने आरादे देव का अपमान किया, तो कटरता क्या बोलती है, कि आप उन्ह इसनीए उसको सचा नहीं मिन्नी च़ेहिए ? हम कह रह रहे हैं इस की सचा मिननी चोहीए ! लेकिन आसख्यांना आप गूसे कहिए ! जो कि अपकी कि आपका समीधान को और जो 们ब्रें आपजया है ! हम सभी देश्ने का अखरता है ! और उसी केस आप से चलना चाहिए और हमारे कारण किसी दूसरों को दुखनी पहुंचना चाहिए यह हमारा संध्धान को होता है वर्तमान में धर्म को लेकर जो माहोर देखा जा रहा है उस पर अपने एक राय और एक अपील दर्शकों से क्या करना चाहिए कि आप सी समझस से बना रहे हैं लोगों में कटरता की एक बात आप ने कली कटरता छोड़ के संध्धान को फॉलू करते वे आप सी समझस से कैसे र करते हैं फिर हम शिया सुन्नी हो जाते हैं फिर हम वैशर शत्री ब्राहण और शूद्र से अपस में होते हैं और उसके बाग फिर शूद्रों में भी कैटेगरिया निकल जाती है ब्राहणों में कैटेगरिया निकल जाती है शत्रियों में कैटेगरिया निकल जाती है उस कै अपने बच्चों को शिक्षित करना चाहिए, इस काभिल बनाना चाहिए कि सही और गलत का वो नेड़ा ले सके और उसके बाद इस्टेप उठाए जब तक हम सही और गलत का नेड़ा नहीं लेते हैं तब तक हम गुलाम होते हैं हम तथा का थित गुलाम अभी दूसरों के हैं, बले हम अंग्रेजों से नहीं हैं, अंग्रेजों के नहीं हैं, हम पहले उसके पहले जो विदेशिया करांताय आये थी उन्होंने हमारे गुलाम मनाया, हम उनके नहीं हैं, हम उनके गुलाम कब बले हम जग, हम शिक्षित नहीं जादूद बने और इस गुलावी से निजाग करें। सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद धर्म की राजनीती और देश के भी वर्तमान माहुर पुलेकर आपने बहुत सी चर्चा की और बताया कि किस तरह आपसी भायचारी के साथ रहा जा सकता है। ला मैं तेरा प्रशाद खालो और तू खाले मेरी शिर्री। किसी हद तक कि ये धर्म के नाम पर राजनीती करना भी लोग चोड़ेंगे और आपस में भायचारा भी रहेगा। नमस्कार